जय हिंद। देखिए हमारे पड़ोस में जो तालिबान है ये दो टाइप के हैं। अभी इनके ऊपर AR missile से अटैक किया गया, बट ये सबसे बच गए हैं। अब ये क्या मैटर है समझिए ध्यान से। हमारे पड़ोस में तो जानते ही हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, इन सबसे सरदर्द मिलते ही रहता है। यहाँ पर अफगानिस्तान में तालिबान पहले से सक्रिय है, ये सबको पता है। लेकिन इसी का एक जुड़वा भाई है जिसका नाम है तहरीक तालिबान, और ये पाकिस्तान में सक्रिय है, इसलिए इसे TTP कहते हैं, तहरीक तालिबान पाकिस्तान। अब यहाँ पाकिस्तान में है ये आतंकवादी संगठन, वैसे ही कहता है, इसका कहना है कि जिस तरह तालिबान ने अफगानिस्तान को कब्जा कर लिया गनी सरकार को भगा के, उसी तरह तहरीक तालिबान पाकिस्तान को कब्जा करेगा मेरे चाचा को भगा के, इमरान चाचा यहाँ पे। अब ये तहरीक तालिबान बहुत खतरनाक है, और ये इसलिए खतरनाक है कि ये लोग इंसानियत को भी हद पार कर देते हैं। लेकिन भैया सांप को दूध पिलाओगे तो तुमको भी काटेगा। तो पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में तालिबान फैलाया, ऊपर वाले के लाठी में आवाज नहीं होती है, उसने पाकिस्तान में एगो तालिबान फेंक दिया, तहरीक तालिबान। और ये इतने खतरनाक है कि आपको याद होगा पेशावर स्कूली हमला पे छोटे छोटे बच्चों को ही लोगों ने मार दिया। बताइए 3 साल की बच्ची है, ये हम लोग के दुश्मन के लिए भी बच्चों को इतना तरह से होता है तो एक मानवता कांप जाती है। ये छोटा बच्चा देख रहे हैं, खेलने कूदने की उम्र है, गलती क्या है इसकी, बस कि पाकिस्तान में पैदा हुआ था। अब बताइए इस छोटे छोटे बच्चों को मार दिया जाता है। हम लोग के यहाँ भी लड़ाइयाँ हुई, लेकिन कभी इस तरह से तो नहीं देखा गया कि छोटे बच्चों को आदमी मारा। लेकिन ये तहरीक तालिबान वाले धो देते हैं सब पाकिस्तान को। पाकिस्तान के लिए अभी ये सबसे बड़ा सरदर्द बना हुआ है तहरीक तालिबान। अब इसने ना इन तहरीक तालिबान वालों को मारने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करना चाहता था, तो पाकिस्तान के पास ड्रोन है नहीं। अभी ड्रोन के मामले में चाइना और टर्की ठीक ठाक चल रहे हैं, अमेरिका तो इनके देने वाला नहीं है। तो इन चाइना का एक विंग लॉन्ग 2 ड्रोन है, ये काफ़ी एडवांस ड्रोन है विंग लॉन्ग 2। ये चाइना की टेक्नोलॉजी आगे है, हम लोग को अभी भी रुस्तम 2 हम लोग का तैयार नहीं हो पाया। ये विंग लॉन्ग 2 काफ़ी दूर तक अटैक करता है। हालांकि चाइना ने इसे बहुत बड़े पैमाने पर अफ्रीकी देशों, पाकिस्तान या अन्य देशों को भी निर्यात किया है। ये उसका सबसे बड़ा हमलावर ड्रोन है। इस ड्रोन में कई तरह की मिसाइलें आ सकती हैं। ये अटैक ड्रोन है, जैसे अमेरिका का प्रेडिपीटर ड्रोन हो जाता है या उस टाइप का ये ड्रोन है। ये काफ़ी सारी मिसाइलों को अपने साथ लेकर कैरी कर सकता है। इसे इजीली उड़ाया जा सकता है। जैसे यहाँ देखिए रनवे पे इसे खड़ा कर दिया गया और रनवे पे खड़ा करके इसे आराम से कंट्रोल किया जा सकता है। इसे मूविंग जगह से कंट्रोल किया जा सकता है। ये रनवे पे खड़ा हो गया, इसके ऊपर का ये रडार है, ये इस ट्रक माउंटेड है। देखिए इस ट्रक के ऊपर यहाँ पे रडार है, ये ट्रक इनको ट्रैक करते रहेगा और इसके पीछे जो बॉक्स टाइप का दिख रहा है ये इसका कंट्रोल रूम है। देखिए इस कंट्रोल रूम में दो पायलट बैठे हैं, यहाँ और यहाँ। एक्चुअली इस जहाज में नहीं बैठे हैं, ये पायलट इस ट्रक में बैठे हैं और ट्रक इसे सिग्नल देता है और इसे ये इजीली कंट्रोल कर लेते हैं और दुश्मन के एरिया में जाके हैवी बम्बार्डमेंट कर सकते हैं, मिसाइल अटैक कर सकते हैं। तो ये एडवांस है जहाज, कोई बात नहीं, लेकिन इसमें कई तरह की गाइडेड मिसाइलें लगाई गई थी। चाइना का विंग लॉन्ग 2 जहाज में सबसे एडवांस जो मतलब मिसाइल लगाई है वो AR series की मिसाइलें लगाई गई हैं। AR series की मिसाइलें गाइडेड मिसाइलें हैं, ये लेजर से एक जगह गाइड कर देंगे तो उस पर आराम से ये हमला कर सकती है। ये AR मिसाइलों को कई तरह ले जा सकता है। ये हॉट इसमें ये हार्ड पॉइंट बोलते हैं जहां मिसाइलों को कैरी किया जाता है। तो ये बहुत बड़ी संख्या में ले जा सकता है, लगभग एक बार में ये 16-16 मिसाइलों को लेकर उड़ जाता है। ये है इसका AR-1B missile, मतलब AR series की ही मिसाइलें होती हैं जिसको लेकर उड़ जाता है। इससे इन्होंने अफगानिस्तान में घुसकर तालिबान के ऊपर हमला किया। अफगानिस्तान वाले तालिबान पे नहीं मारा, क्योंकि अफगानिस्तान वाले तालिबान को तो खुद पाकिस्तान सपोर्ट करता है। ये लोग घुस गए लोग अफगानिस्तान में, और जो तहरीके तालिबान यानी पाकिस्तानी तालिबान था जो पाकिस्तान को मारता था, उसको अफगानिस्तान के अड्डे पे मारा ये लोग ने इसी मिसाइल से। मारने को तो मारा इन्होंने, फकीर मोहम्मद के ऊपर अटैक करने था, ड्रोन ने हमला भी किया, मिसाइलवा ससुरा नहीं फटा। भाई भोरे भोरे मारा था 3:30 बजे, मिसाइलवे नहीं फटा। अब इस ससुरे और भड़क गए हैं सब। बताइए, इसीलिए कहा जाता है कि चाइना पे कभी भरोसा नहीं। ससुरा का ड्रोन ठीक था, निशाना ठीक लगाया, भड़क भी नहीं किया, ये और खतरनाक बौखला गए हैं। अब तो इस ससुरा और बम मारेगा सब यहाँ पे। और चाइनीज ड्रोन के साथ यही होता है, ससुरा उड़ जाता है ठीक, जहां तहां जाके गिर जाता है। देखिए यहाँ जाके गिर गया है, यहाँ गिर गया है, ये आग लग गया है, कहीं कहीं खड़े खड़े जर जाता है यहाँ पे। तो उसका भरोसा नहीं किया जा सकता है। चाइना का सामान पाकिस्तान की रिकॉर्ड रहा है। पाकिस्तान को अगर अपने सामान की बेइज्जती करानी है तो पाकिस्तान को दीजिए। अमेरिका का सबसे खतरनाक टैंक था पैटर्न टैंक, वीर अब्दुल हमीद मार के गिरा दिए VRCL jeep से। पाकिस्तान की अमेरिका का एक तो PNS गाजी जहाज था जो पाकिस्तान को दिया था, INS Rajput मार के गिरा दिया। F-16 जहाज अभिनंदन से आके लड़ गया। देखो ये ड्रोन <laughs> यहाँ जाके तुतुर पट गया, इसका पटवे नहीं किया, यहाँ बेइज्जत हो गया। अब ये आतंकवादी सब खखुआइल खोज रहा है सब पाकिस्तान वालों को, सीज फायर का उल्लंघन कर दिया सब, दोनों ओर से ताबड़तोड़ गोलियां चल रही है। इमरान खान इनको संभाल नहीं पाते, पाल पोस के बड़ा किए हैं इन लोग को, तो संभालेगा कौन यहाँ पर। अब इन लोग को क्या संभाल सकते हैं। अब तालिबान वाले चाइना पे भड़के हैं सब कि भाई चाइना वालों पे तो एक तो वैसे ही वीगर मुसलमानों के हत्या का आरोप लगा है। अभी ससुरे ने क्रिसमस को भी बैन कर दिया अपने यहाँ, मस्जिद का ये ऊपर का गुंबद तोड़ देता है, कहता है ऐसा मस्जिद होना चाहिए। देखिए ये मस्जिद ये मस्जिद दोनों सेम है, बस इसको तोड़ के इस तरह से बना दिया, कहा इस चाइनीज मॉडल का मस्जिद होना चाहिए। तो तालिबान वाले इस सब मैटर से चाइना से भड़के रहते हैं। अब भारत को चाहिए कि अपनी इंटेलिजेंस के थ्रू, रॉ के थ्रू, IB के थ्रू वहां पाकिस्तान में ये बात को फैला दे कि चाइना जो है ना एंटी इस्लामिक है, बस इतना ही तो भारत को वहां पहुंचाना है, बस बाकी का काम तहरीके तालिबान वाले कर देंगे सब, धो धा के रद्द कर देंगे सब वहां पे। देखिए कैसे कि चाइना वाले जहां ड्यूटी कर रहे थे पाकिस्तान में, वहां एक दासू डैम है, वहां पे मार दिए सब, ये बसें गिर गया। अच्छा अमेरिका पाकिस्तान कह रहा है कि भारत गिरवा दिया। चाइना ने कहा कुछ नहीं, हर सैनिक के बदले में हमको 30 करोड़ रुपया चाहिए। पाकिस्तान वाला कहाँ से दे पाएगा इतना? अब चाइनीज सोल्जर की देखिए, ये आपको यहाँ बंदूक दिख रहा है AK-47, ये मजदूर है सब बेचारे, इतने डरे हुए हैं सब पाकिस्तान में। पाकिस्तान के लोगों को कुछ शर्म करो, देखो तुमको हम ये बात बताते हैं, हम हमारे बात पे विश्वास नहीं होगा तो सोचना। ये चाइनीज है, ये पाकिस्तान में काम करता है, इसे कोठा घर पे जाना था वैश्यालय में, लेकिन वहां पर इसको कमांडो, देखिए जीप पे लिखा है कमांडो, यहाँ पाकिस्तान का नक्शा। कमांडो ने रोका कि आपको इस जगह पे जाना ठीक नहीं है क्योंकि पाकिस्तान के लोग चाइनीजों को पसंद नहीं करते। लेकिन इस ठरकी को देखिए, जीप के ऊपर चढ़ गया ससुरा, कर हम जइबे करेंगे। अरे पाकिस्तान वाले कुछ तो शर्म करो, सोचा तुम्हारे यहाँ की बहन बेटियों की इज्जत इस तरह से नीलाम हो रही हो, ससुरा शर्म है कुछ नहीं? तो तहरीके तालिबान वाले देखो, हम तो चाहते हैं वही तहरीके तालिबान वाले तक ये बात पहुंच जाए, क्योंकि वो अगर जान जाएंगे सब नहीं तो चाइनीजों को छोड़ेंगे सब नहीं। अब भैया हमारे दुश्मन का दुश्मन हमारा दोस्त, बस काम खत्म, हम लोग को कौन मार करना है भाई। लेकिन जो भी है, किसी भी देश के लिए इस तरह से इज्जत का नीलामी उठना अच्छी बात नहीं है पाकिस्तान वालों के लिए। अब अगर ये तहरीके तालिबान चाइना को मारने लगा तो समझिए हम लोग का आधा काम हो गया, क्योंकि चाइना के लिए, हम लोग के लिए सरदर्द कौन सा है? चाइना CPEC सड़क बना रहा है, और वो हमारे जम्मू कश्मीर को होके जा रहा है, POK होके। अब ये सब क्या कर रहे हैं सब, वो सड़क ऑलरेडी लेट है और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना जो है उस सड़क को पाकिस्तान पे दबाव बना रही है। अब पाकिस्तान दबाव बनाएगी, पाकिस्तान कह रहा है भैया हम ज्यादा काम कराएंगे तो सिक्योरिटी कहाँ से दे पाएंगे, चाइना के मजदूर ऑलरेडी डरे हैं सब, यहाँ ग्वादर बंदरगाह बन रहा है। अब अगर ये सब चल चाह दे सब तो इसको ध्वस्त कर देगा, सब तोड़ ताड़ के रद्द कर देगा। और ये भारत के लिए बहुत अच्छा है, हम लोग को कुछ नहीं, बस तमाशा देखना है, बस थोड़ी थोड़ी चीजों को पहुंचा देना है, इस सब टाइप की जितनी चीजें रहेंगी चाइना वगैरह में पहुंचा दीजिए और उसके बाद तमाशा देखते रहिए। हमारे लिए फायदा क्या है, देखिए हम लोग डोमिनेट करते हैं हिंद महासागर, हिंद महासागर में हमें कोई नहीं रोक सकता है, लेकिन चाइना को यही मलक्का डिलेमा सताता है, क्योंकि चाइना की जितनी शिप होती है वो इधर से आती है, वो चाइना चाहता है इस साइड से आ जाए और डायरेक्ट वो अरब सागर में उतर जाना चाहता है, क्योंकि उसको डर है कि अगर उसकी जहाजें इस नीचे से आएंगी तो भारत हिंद महासागर में दौरा दौरा मारेगा, क्योंकि हिंद महासागर में भारत से अभी वर्तमान समय में कोई नहीं लड़ सकता है। हमारी परमाणु पनडुब्बियां भी तैनात है, सब कुछ सही है। अगर ये CPEC को तहरीके तालिबान वाले ने डैमेज कर दिया तो हम लोग के लिए टेंशन खत्म। और हिंद महासागर में क्या होगा आपको हम थोड़ा सा आइडिया बताते हैं क्या होगा। देखिए यहाँ पे यह है हिंद महासागर और ये भारत के रणबाकर खड़े हैं सब हिंद महासागर में, इसके बाबूजी का दम नहीं है जो हिंद महासागर में हिल जाए। और इस तरह का देखो ये कोस्ट गार्ड, हमारे यहाँ नेवी और कोस्ट गार्ड दोनों एकदम तगड़ा है सब यहाँ पर, और मतलब उन लोग को कहना नहीं है। और खुशी तो हमको इस बात की है कि भैया अब हम लोग के भी विद्यार्थी इसमें जा रहे हैं, हमें भी बहुत खुशी होगा कि जब सोचेंगे कि सोचा हमरे बच कर जाकर कोनो मारा मिसाइल ध गया है कोई चाइना का जहाज वगैरह। यहाँ पे इस बार भी रिक्रूटमेंट है इंडियन कोस्ट गार्ड की, तो जो लड़के हैं भाई नेवी के, अब NDA के कुछ लड़के हैं कह रहे हैं कि सर एप्लीकेशन कहाँ से करें, हम डाउनलोड कहाँ से करें। भाई ऐसा नहीं सर तो लड़का है sir, Khan sir official application है, लगभग 30 लाख इस पे स्टूडेंट ऑलरेडी हैं, आपको प्ले स्टोर पे दिखेगा। इस पे जाएंगे, आपका NDA का, Airforce का, नेवी का, कोस्ट गार्ड का, अभी फिलहाल NDA और कोस्ट गार्ड रनिंग हो गया, तो उसको आप लोग लेंगे। हमारी खुशी रहेगी कि इसमें से कोई हम लोग का विद्यार्थी रहे और धोए ससुरा यहाँ पर, ताकि हमारी मतलब इच्छा पूरी हो। हम लोग तो भाई मेडिकली फेंका गए लोग यहाँ पे। दूसरी बात समझिए, चाइना की एक और हकीकत, गलवान घाटी में पिछले 1.5 साल से वो ऐंठ रहा है कि हम पीछे नहीं हटेंगे। इस 1.5 साल में उसने अपने कमांडर को 14 बार ट्रांसफर किया, 14 बार ट्रांसफर किया, और हम लोगों ने एक बार भी नहीं किया। ये दिखाता है कि चाइना कितना डरा हुआ है, वो ऊपर से दिखा रहा है। अभी चाइना ने ना एक मिलिट्री ड्रोन बनाया है, इसमें कोई आदमी नहीं बैठता है, ये अपने से घूमेगा, कैमरा वैमरा देख के मार देगा। अब ये मशीन मशीने ना होता है, क्यों नहीं मार पाएगा? इसमें आदमी क्यों नहीं बैठा है? क्योंकि चाइना के फौजियों ने सरेंडर कर दिया है। उनका कहना है कि हम तिब्बत जैसे ठंड माहौल में नहीं रह पाएंगे। जब उनका कमांडर ससुरा 14-14 बार ट्रांसफर हो जा रहा है, बदला जा रहा है, तो समझ सकते हैं उस सबको दुखा हो जा रहा है। उठ रहे, देखिए काज ने का हो गया, बेचारा बंदूक छोड़ के अच्छी आ गया, एक को ठंडा मार दिया, करा उतना ऊंचाई पर ठंड में हम नहीं रह पाएंगे। आई देखिए चिल्ला रहा है, रे मत चिल्लाओ, चुप, दांत बंद कर, मुंह बंद कर, नहीं मारेंगे लोग, चुप। देख रहे हैं यहाँ ये। तो बताइए इस ससुरा 23 लाख फौजी कोने काम के, जो नहीं जा सकते उनके जगह मशीन लगाया जा रहा है। और हमारे फौजियों को देखिए, जिन कुत्तों को ठंड लग रहा था, हमारे फौजियों को देखिए कि यहाँ पर बर्फ पे चढ़े हैं सर। 1984 में ऑपरेशन मेघदूत करके पाकिस्तान को बर्फ में मार दिया सर। आज भी लाश मिलता है ना वहां पे तो फ्रेश रहता है लाश। सोचिए 50 साल पुराना लाश भी फ्रेश रहता है, सोचिए कितना टेम्परेचर होगा, -56 डिग्री सेल्सियस। इस टेम्परेचर पे भी भारतीय सैनिक वहां डटे रहते हैं। और इसकी अंतिम चोटी को सूबेदार बाना सिंह ने कब्जा किया था, तो उस पोस्ट का ही नाम है बाना पोस्ट। हमने इस बात को आपको सियाचिन वाले टॉपिक पे बता दिए थे। अब पाकिस्तान वाले या फिर चाइना वाले, इन दोनों के सोल्जर में चाइना ज्यादा कूद रहा है, कभी भारत में आओ अब मिलो इन राजपूताना राइफल वालों से कभी, तो सोचा तुम लोग को पता चलेगा। या फिर आओ गोरखाओं से कभी मिल जाओ, ग्रेनेडियर से मिले, और गलती से भी वही सरदार जी लोग से मत मिलना, क्योंकि ये लोग 1.25 लाख के नीचे बातें नहीं करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि चाइनीज की ड्रोन कितने खतरनाक है। ससुरा एक तो उड़ता नहीं है, उड़ गया तो निशाना सही से नहीं लगता है, और बाई the way निशाना सही लग गया तो फटेगा कि नहीं फटेगा। इन सब के बावजूद वो ससुरे गलवान में चढ़ के रहेंगे हम लोग के लिए। लेकिन चाइना की टेंडेंसी रहती है कि वो हमारे डेवलपमेंट को रोकना चाहता है, वो भारत को सोचता है कि हम उसके विकास में बाधा उत्पन्न करके युद्ध में फंसा दे। भारत भी बहुत चतुराई से साइड हो रहा है कि भैया हम लोग पहले इकोनॉमिकल मतलब स्टेबल हो जाए, उसके बाद तो तुम लोग को निपटेबे करेंगे। I hope आप इस टॉपिक को समझे होंगे। और जो कोस्ट गार्ड नेवी के स्टूडेंट हैं वो इनरोल हो जाएं जल्दी से, क्योंकि आपका मार्च में ही एग्जाम होने वाला है। अप्रैल में तो NDA का फिक्स है और इधर मार्च में इन लोग का भी एग्जाम हो जाएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।